हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel PharmacistGuide पर। दोस्तों, हम हमेशा आपके लिए नई नई medicine के बारे में जानकारी लेकर आते हैं ताकि आपको कोई medicine यूज़ करने से पहले उसके बारे में अच्छे से जानकारी हो। दोस्तों, आज हम एक अलग तरह की वीडियो लेकर आए हैं। आज हम first aid kit box के बारे में जानेंगे। First aid kit box की ज़रूरत हमें emergency की सिचुएशन में होती है। हम अगर छोटे शहर में रहते हैं या गाँव में रहते हैं तो वहाँ 24 फोर आवर्स डॉक्टर की फैसिलिटी हमें नहीं मिल पाती, या अगर हम कहीं बाहर घूमने जाते हैं या फिर रात के समय हमें कोई डॉक्टर नहीं मिलता या मेडिकल स्टोर ओपन नहीं रहते, तब हमें emergency में अपने पास medicine रखी हुई इस्तेमाल करनी पड़ती है। हमें, हमने लॉकडाउन के समय भी ये देखा, कई लोग छोटी मोटी बीमारी के लिए बाहर जाने से कतराते थे। ज़्यादातर लोग अपने पास रखी हुई medicine का इस्तेमाल करते थे, या अगर उनके पास medicine नहीं होती थी तब उन्हें इस सिचुएशन में जो है वह बाहर जाना ही पड़ता था। तो आप अपने पास घर में इस तरह की first aid kit box बनाकर रख सकते हैं। आज हम जानेंगे इस first aid kit box में जो है कौन-कौन सी medicine हमें हमेशा अपने emergency की सिचुएशन के लिए रखनी चाहिए। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि आने वाली हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए अब शुरू करते हैं। पहली जो इम्पोर्टेंट दवा हमारे first aid kit box में रहनी चाहिए वो एक पैरासीटामोल और आइबुप्रोफेन कॉम्बिनेशन की होनी चाहिए। पैरासीटामोल हम सभी जानते हैं वो फीवर में और दर्द में काम आती है। साथ में जो आइबुप्रोफेन है वो एक N S A I D drug है, मतलब non steroidal anti inflammatory drug है। ये हमारे सर दर्द में, दांत दर्द में, मेंस्ट्रुएशन क्रैम्प जो हो जाती है उसमें काम करता है, मसल्स की पेन में काम करता है, साथ ही ये इन्फ्लामेशन को भी ठीक करने में मदद करता है। इसका जो फेमस ब्रांड है वो है फ्लैक्सन या फिर कॉम्बीफ्लाम। दूसरी जो इम्पोर्टेंट medicine हमें first aid kit box में रखनी चाहिए वो गैस में या एसिडिटी में काम आने वाली हो सकती है। बाहर के खाने खाने से, बाहर का खाना खाने से या अनहेल्दी फूड खाने से हमें गैस की प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसको ठीक करने के लिए हम किसी भी एक medicine को अपने पास किसी भी कॉम्बिनेशन की medicine रख सकते हैं। मार्केट में अलग-अलग सॉल्ट की medicine अवेलेबल है, जैसे पैंटोप्राजोल, रबिप्राजोल, ओमिप्राजोल, इसोमिप्राजोल इत्यादि। तो आपको जो भी सूट करती है उसके अकॉर्डिंगली आप इस emergency box में रख सकते हैं। अगली जो इम्पोर्टेंट medicine हमें अपने first aid kit box में रखनी चाहिए वो आपके पेट के दर्द में काम आने वाली हो सकती है। इसमें आप डाइसाइक्लोमिन या मे-, मेफेनेमिक एसिड वाली सॉल्ट वाली ले सकते हैं, या फिर सिर्फ आप डाइसाइक्लोमिन वा-, सॉल्ट वाली भी रख सकते हैं। हमारे पास जो medicine है वो है मेफ्टल स्पास। इसमें मेफ-, मेफेनेमिक एसिड और डाइसाइक्लोमिन हाइड्रोक्लोराइड ये दोनों सॉल्ट मिला हुआ है। डाइसाइक्लोमिन पेट के दर्द को ठीक करता है और मेफेनेमिक जो है एक N S A I D drug है जो कि पेट के दर्द के साथ साथ इन्फ्लामेशन को भी ठीक करता है। नेक्स्ट जो medicine हमें रखनी चाहिए वो मे-, वोमिटिंग में काम आने वाली हो सकती है।
इसमें हम डोमपेरिडोन या ऑन्डनसेट्रॉन सॉल्ट वाली medicine रख सकते हैं। मैंने जो अपने पास रखी है उसका नाम है ऑन्डम फोर। इसमें ऑन्डनसेट्रॉन सॉल्ट मिला हुआ है। ये medicine काफ़ी अच्छा काम करती है हमारी वोमिटिंग की प्रॉब्लम को ठीक करने में। अगली जो medicine हम अपने first aid kit box में रख सकते हैं, वो हमारे लूज मोशन में काम आने वाली हो सकती है। मेरे पास जो medicine अवेलेबल है उसका नाम है इंट्रोक्विनल। ये काफ़ी सालों से मार्केट में उपलब्ध है, ये अपने नाम के नाम से ही जानी जाती है। इसके अलावा आप लूज मोशन के लिए मेट्रोनिडाजोल सॉल्ट वाली medicine भी रख सकते हैं, जिसका फ़ेमस ब्रांड है मेट्रोन 400। अगली जो medicine हम अपने first aid kit box में रख सकते हैं, वो एक एंटासिड हो सकती है। ज़्यादा खाने की वजह से या अनहेल्दी फ़ूड खाने से हमारे पेट में एसिडिटी हो सकती है, जो कि कभी कभी बहुत ज़्यादा परेशान करती है। तो हम ये डाइजीन अपने पास रख सकते हैं, जो कि आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर ईजिली मिल जाती है। इसकी प्राइस भी बहुत कम है, बीस रुपये में पंद्रह गोली मिल जाती है। नेक्स्ट जो medicine हम अपने first aid kit में रख सकते हैं emergency के लिए, वो है सिट्रिजिन। सर्दी में हमारे नाक से पानी आता है, छींकें आती है तो उसको ये सिट्रिजिन ठीक करता है, या फिर अगर किसी तरह के एलर्जिक सिम्टम देखने को मिलते हैं तो उसमें भी ये काफ़ी अच्छा असर करता है। अगली जो इम्पोर्टेंट medicine हम अपने first aid kit box में रख सकते हैं, वो एक कॉन्स्टिपेशन में काम आने वाली हो सकती है। इसमें आप बिसाकोडिल सॉल्ट वाली रख सकते हैं। हमारे पास जो medicine अवेलेबल है उस वो एक जर्मन रेमेडीज़ की गर्बिसा टैबलेट है। दूसरी जो फेमस medicine सेम सॉल्ट के साथ मार्केट में उपलब्ध है उसका नाम है डुल्कोफ्लेक्स, वो भी आप ले सकते हैं। दोनों एक काफ़ी फेमस ब्रांड की medicine है, कोई भी आप इस आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगला जो हमें अपने first aid kit box में ज़रूर रखना चाहिए वो एक ओ आर एस पाउडर होना चाहिए। लूज़ मोशन में या बहुत ज़्यादा गर्मी की वजह से हमारी बॉडी में पानी की कमी हो जाती है, कमज़ोरी जैसा फील होता है, तो हमें ये ओ आर एस पाउडर का इस्तेमाल करना चाहिए। इस इसका जो फेमस ब्रांड है वो है इलेक्ट्रल पाउडर, ये आपको ईज़िली किसी भी मेडिकल स्टोर पे मिल जाता है। अगली जो इम्पोर्टेंट चीज़ हमें अपने first aid box में रखनी चाहिए वो है सोफ्रामाइसिन। अगर कहीं जल जाता है या कट जाता है, कहीं अगर घाव है तो हम उसमें इसका उसमें इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ये उसमें काफ़ी असरदार होती है। अगली जो चीज़ हमारे first aid kit box में उपलब्ध है वह है एक हैंसाप्लास्ट। ये एक ड्रेसिंग का काम करती है, कहीं कट जाता है या घाव हो जाता है तब हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी भी इन्फेक्शन से ये हमें बचाता है। अगली जो इम्पोर्टेंट चीज़ हमें हमेशा अपने first aid kit box में रखनी चाहिए वो है डिटॉल या फिर सेवलन। ये एक एंटीसेप्टिक लिक्विड होता है, कहीं चोट लग जाने पर, कट जाने पर या घाव पर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ये हमें इन्फेक्शन से बचाता है। दोस्तों, अगर आपके घर में बच्चे हैं तो उनके लिए आप एक अलग से first aid kit box बनाकर रख सकते हैं, जिसमें उन, उनके इस्तेमाल वाली चीज़ emergency के सिचुएशन के समय काम आ सकती है। मैंने जो अपने पास बच्चों के लिए emergency के लिए सिरप रखी हुई है वो है सीनारेस्ट और नॉर्फाजिल प्लस।
सीनारेस्ट जो है वो फीवर में, सर्दी में, एलर्जीज की कंडीशन में और नाक बंद में काम आता है। नॉर्फाजिन प्लस जो है लूज मोशन में या पेट संबंधी बीमारी में काम आता है। तो ये थी आज की video first aid kit box के बारे में। आशा करता हूँ आपको दी गई जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इसको अपने जानने वालों के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।